हाय गाइस, तो आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि हम बात करने वाले हैं top 10 badminton racket under 5000 rupees. साथ ही साथ कवर करेंगे सारे रैकेट के स्पेसिफिकेशन एंड प्राइसिंग को भी। तो अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिए क्योंकि इस वीडियो को बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा रिसर्च एंड एडिटिंग लगी है। तो आज का हमारा पहला रैकेट है वो Li-Ning का थ्री डी कैलिबर एक्स है। इसमें आपको तीन मॉडल देखने को मिल जाएंगे, drive, boost and combat. And specification की बात करते हुए तीनों मॉडल के ऑलमोस्ट सेम है, खाली डिफरेंस है तीनों का वेट, फील एंड कलर में, जो कि हम आगे बात करते हैं। तो मटेरियल की बात करें तो तीनों ही ड्राइव बूस्ट कॉम्बैक्ट में कार्बन फाइबर यूज हुआ है। Balance Point की बात करें तो तीनों ही हेड हैवी badminton रैकेट है। Head Shape आइसोमेट्रिक हमें देखने को मिल जाता है। String Tension तीनों में आप मैक्सिमम थर्टी एल बी एस तक लगा सकते हो। टी जॉइंट की बात करें तो सिंगल पीस टी जॉइंट ये badminton racket है। शाफ्ट फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें तो तीनों ही फ्लेक्सिबल हमें इसका शाफ्ट देखने को मिल जाता है। Grip size S one. And overall weight की बात करें तो ड्राइव आपको 82 ग्राम देखने को मिल जाएगा, बूस्ट आपको 83 ग्राम देखने को मिल जाएगा एंड कॉम्बैक्ट 85 ग्राम। एंड प्राइसिंग की बात करें तो तीनों की भी प्राइसिंग ऑलमोस्ट सेम है, 4290 रुपीज़ में आपको देखने को मिल जाता है प्राइस। एंड डिफरेंस जैसे कि मैं बताया weight, feel and colour. Weight की तो जैसे बात कर लिए तो जो ड्राइव का वेट है 82 है, बूस्ट का 83 है एंड एंड कॉम्बैक्ट का 85 है। तो ड्राइव तो ड्राइव किसके लिए है, ठीक है। ड्राइव जिनको काफ़ी ज़्यादा डिफेंसिव गेम खेलना पसंद है, काफ़ी ज़्यादा रैकेट में फास्ट स्विंग चाहिए, उनके लिए ड्राइव काफ़ी बढ़िया है। बूस्ट मॉडल उनके लिए अच्छा है जिनको काफ़ी कंट्रोल गेम खेलना पसंद है, एंड कॉम्बैक्ट उनके लिए अच्छा है जिनको काफ़ी पावरफुल, काफ़ी जो अटैकिंग गेम खेलना पसंद करते हैं, उनके लिए कॉम्बैक्ट काफ़ी बढ़िया रहेगा। तो जो हमारा सेकंड रैकेट है वो Yonex का एस्ट्रॉक थ्री डी जी है। मटेरियल की बात करें तो एच एम ग्रेफाइट इसमें यूज हुआ है। Balance Point ये एक हेड हैवी badminton रैकेट है। Head Shape हमें आइसोमेट्रिक देखने को मिल जाता है। मैक्सिमम String Tension आप इसमें थर्टी फाइव एल बी एस तक लगा सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि आप थर्टी एल बी एस से नीचे ही लगाएं। टी जॉइंट की बात करें तो single piece T joint badminton racket ये हमें देखने को मिलता है। शाफ्ट फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें तो फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। Grip Size इसमें आपको दो Grip Size देखने को मिल जाते हैं, जी फोर एंड जी फाइव। वैसे इंडिया में जी फोर अवेलेबल रहता है। Overall weight of the racket की बात करें तो फोर you आपको देखने को मिल जाता है कि अप्रॉक्स 83 ग्राम का इस रैकेट का वेट है। फाइनली प्राइस की बात करें तो फोर्टी टू हंड्रेड रुपीज़ के अराउंड ये रैकेट आपको देखने को मिल जाएगा। तो मैं सारे रैकेट के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके ले सकते हैं। तो जो हमारा थर्ड रैकेट है वो Li-Ning का टेक्टोनिक थ्री है। इसमें भी आपको दो मॉडल देखने को मिल जाएंगे, टेक्टोनिक थ्री एंड थ्री are. तो टेक्टोनिक थ्री एंड थ्री are में क्या डिफरेंस है, खाली कलर एंड डिजाइनिंग का डिफरेंस है। सो टेक्टोनिक थ्री में भी दो कैटेगरी आपको देखने को मिल जाएगा, फोर you and five you, जो कि रैकेट का वेट है जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। एंड टेक्टोनिक थ्री आर में भी आपको दो कैटेगरी देखने को मिल जाएगा, फोर you and five you. चलिए रैकेट के स्पेसिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो चारों ही रैकेट के जो मटेरियल यूज हुआ है वो कार्बन फाइबर यूज हुआ है। Balance Point की बात करें तो तीन चारों ही हेड हैवी badminton रैकेट है। Head Shape आइसोमेट्रिक हमें देखने को मिल जाता है। String Tension की बात करें तो टेक्टोनिक थ्री फोर you and tectonic three five you का जो मैक्सिमम String Tension है वो ट्वेंटी फाइव एल बी एस तक है।
ठीक है। लेकिन ये लाइक कंपनी से मैं पर्सनली बात करूँ तो उन्होंने कहा है कि आप इसमें मैक्सिमम थर्टी एल तक लगा सकते हो, कोई इशू नहीं है। एंड टेक्टोनिक थ्री आर का four U and five U में जो मैक्सिमम String Tension आप इसमें थर्टी एल लगा सकते हो। वैसे ये जो चारों ही मॉडल है इसमें आप थर्टी एल तक लगा सकते हो, कोई इशू नहीं होगा, माने maximum string tension. And T joint की बात करें तो सिंगल पीस टी जॉइंट ये badminton racket है। चारों ही शाफ्ट फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें तो फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है, grip size G five. Overall weight की बात करें तो टेक्टोनिक थ्री फोर यू का जो वेट है वो है eighty to eighty four gram आपको देखने को मिल जाएगा। टेक्टोनिक थ्री फाइव यू का वेट है वो आपको seventy five to seventy nine gram देखने को मिल जाएगा। टेक्टोनिक थ्री आर का फोर यू का वेट है eighty to eighty four gram and Tectonic three five U का वेट है seventy five to seventy nine gram. Finally price की बात कर ले तो ये आपको चारों ही मॉडल तो four thousand nine hundred and ninety rupees के अराउंड देखने को मिल जाएगा। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके ले सकते हैं। तो जो हमारा फोर्थ रैकेट है वो मैक्सबोल्ट कंपनी का गैलेंट टूर है। मटेरियल की बात करें तो 40 टन कार्बन ग्रेफाइट इसमें यूज हुआ है। Balance Point एक हेड हैवी badminton racket है। Head Shape की बात करें तो आइसोमेट्रिक Head Shape हमें देखने को मिल जाता है। मैक्सिमम String Tension आप इसमें 43 एलबीएस तक लगा सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि 30 एलबीएस से ज़्यादा ना लगाए। टी जॉइंट की बात करें तो एक single piece T joint badminton racket है। शाफ्ट फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें तो स्टेफ इसका शाफ्ट है। Grip size G five and overall weight of the racket is 85 gram के अराउंड देखने को मिल जाता है आपको। फाइनली प्राइस की बात कर ले तो four thousand eight hundred and ninety nine rupees का ये रैकेट आपको देखने को मिल जाएगा। तो जो हमारा फिफ्थ रैकेट है वो Li-Ning का एक्स फोर ट्वेंटी है। मटेरियल की बात करें तो कार्बन फाइबर इसमें यूज हुआ है। Balance Point एक हेड हैवी badminton racket है। Head Shape की बात करें तो आइसोमेट्रिक Head Shape हमें देखने को मिल जाता है। मैक्सिमम String Tension आप इसमें ट्वेंटी सिक्स एल तक लगा सकते हो, लेकिन जैसे कि मैं आपको बताया था, मैं पर्सनली Li-Ning वाले लोग से बात किया एंड उन्हें उन्होंने कहा कि लाइक मैक्सिमम थर्टी एल तक लगा सकते हैं इस रैकेट में, ये होल्ड कर लेगा, कोई इशू नहीं आएगा। टी जॉइंट की बात करें तो सिंगल पीस टी जॉइंट ये badminton racket है। शाफ्ट फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें तो फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। Grip size G five and overall weight of the racket is eighty four gram. Finally price की बात कर ले तो four thousand seven hundred and ninety rupees में देखने को मिल जाता है ये। जो हमारा सिक्स्थ रैकेट है वो Yonex का एस्ट्रॉक सेवन डी जी है। मटेरियल की बात करें तो एच एम ग्रेफाइट इसमें यूज हुआ है। Balance Point ये एक हेड हैवी badminton racket है। Head Shape आइसोमेट्रिक देखने को मिल जाएगा। String Tension आप इसमें मैक्सिमम थर्टी फाइव एल तक लगा सकते हो। टी जॉइंट की बात करें तो सिंगल पीस टी जॉइंट ये badminton racket है। शाफ्ट फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें तो मीडियम फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट देखने को मिल जाता है। Grip Size की बात करें तो जैसे कि मैं बताया था जो एस्ट्रॉक थ्री डी जी है एंड जो सेवन डी जी है इसमें आपको दो Grip Size देखने को मिलेगा, G four and G five and G four जो मैक्सिमम अवेलेबल रहता है। ओवरऑल वेट की बात करें तो फोर यू आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा 83 ग्राम के अराउंड। एंड फाइनली प्राइस की बात कर ले तो फोर थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ के अराउंड ये रैकेट आपको देखने को मिल जाता है। सेवंथ रैकेट है वो Li-Ning का टर्बो चार्जिंग जेड है। इसमें भी आपको तीन मॉडल देखने को मिल जाएंगे, थ्री डी कैलिबर एक्स के type, drive boost compact and जो Li-Ning का टर्बो चार्जिंग सीरीज है इसमें आपको ट्रेपोजॉइडल फ्रेम कंस्ट्रक्शन देखने को मिल जाता है जो आपको प्रोवाइड करता है एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग स्विंग स्पीड आपके रैकेट में।
सो, मटेरियल की बात करें तो ड्राई बूस्ट कॉम्बैक्ट में तीनों ही कार्बन फाइबर यूज हुआ है। Balance Point की बात करें तो हेड हैवी तीनों ही badminton Racket है। Head Shape आइसोमेट्रिक देखने को मिल जाता है। String Tension आप इसमें मैक्सिमम थर्टी एलबीएस तक लगा सकते हो। टी जॉइंट की बात करें तो सिंगल पीस टी जॉइंट ये badminton Racket है। शाफ्ट फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें तो फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। Grip size S one and overall weight of the racket is जो ड्राइव का है वो 82 ग्राम देखने को मिलेगा, जो बूस्ट है वो 83 ग्राम एंड जो कॉम्बैक्ट है 85 ग्राम। फाइनली प्राइस की बात कर ले इस रैकेट की तो 4190 रुपीज में देखने को मिल जाता है ये तीनों ही model drive boost and compact. तो जो हमारा एट्थ रैकेट है वो Mizuno का प्रो मैक्स आर एक्स नाइन है। मटेरियल की बात करें तो जापान हाई मॉडुलस ग्रेफाइट इसमें यूज हुआ है। Balance Point की बात करें तो हेड हैवी badminton Racket है। Head Shape आइसोमेट्रिक देखने को मिल जाता है। मैक्सिमम String Tension आप इसमें 35 एलबीएस तक लगा सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि 30 एलबीएस से कम ही लगाएं। टी जॉइंट की बात करें तो single piece T joint badminton racket है। शाफ्ट फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें तो मीडियम फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। Grip size G five and overall weight of the racket is four U, जो कि एटी टू एटी फोर ग्राम के अराउंड देखने को मिल जाएगा ये रैकेट आपको। फाइनली प्राइस की बात करें तो four thousand two hundred and ninety nine rupees में देखने को मिल जाएगा ये रैकेट आपको। सो जो हमारा नाइन्थ रैकेट है वो Li-Ning का ब्लेड एक्स टू हंड्रेड है। इसमें भी आपको दो मॉडल देखने को मिल जाएंगे, blade X two hundred and two hundred R. तो क्या डिफरेंस है टू हंड्रेड एंड two hundred R में? खाली कलर एंड डिजाइनिंग का। ब्लेड एक्स टू हंड्रेड में आपको दो कैटेगरी देखने को मिलेगा, three U and four U, and two hundred R में एक ही कैटेगरी देखने को मिलेगा, फोर यू. तो मटेरियल की बात करें तो तीनों में ही आपको कार्बन फाइबर देखने को मिल जाता है। Balance Point तीनों एक हेड हैवी badminton Racket है। Head Shape आइसोमेट्रिक देखने को मिल जाता है। मैक्सिमम String Tension आप इसमें ट्वेंटी सेवन एल बी एस तक लगा सकते हो, लेकिन लाइक जैसे कि मैं बताया आप थर्टी एल बी एस तक इस, इस रैकेट में खींच सकते हो। टी जॉइंट की बात करें तो सिंगल पीस टी जॉइंट ये badminton Racket है। शाफ्ट फ्लेक्सिबिलिटी स्टिफ है इसका, grip size G five and overall weight of the racket जो ब्लेड एक्स टू हंड्रेड थ्री यू है तो थ्री यू जो इसका वेट कैटेगरी है तो eighty five to eighty nine gram देखने को मिलेगा। जो ब्लेड एक्स टू हंड्रेड फोर यू है तो इसका जो वेट कैटेगरी है आपको एटी टू एटी फोर ग्राम के बीच देखने को मिल जाएगा। एंड जो टू हंड्रेड आर का फोर यू है इसमें भी आपको एटी टू एटी फोर ग्राम देखने को मिल जाता है। फाइनली प्राइस की बात कर लूँ तो थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी रुपीज़ में ये तीनों ही मॉडल आपको देखने को मिल जाते हैं। सो जो हमारा टेंथ रैकेट है वो Ashaway का एक्स फायर है। मटेरियल की बात करें तो ग्रेफाइट इसमें यूज हुआ है। Balance Point ये एक हेड लाइट badminton Racket है। Head Shape की बात करें तो आइसोमेट्रिक Head Shape हमें देखने को मिलता है। मैक्सिमम String Tension की बात करें तो 28 एलबीएस तक आप इसमें लगा सकते हो। टी जॉइंट की बात करें तो सिंगल पीस टी जॉइंट ये badminton Racket है। शाफ्ट फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें तो मीडियम फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। Grip size G two and overall weight of the racket is 82 gram के अराउंड देखने को मिल जाएगा। फाइनली प्राइस की बात करें तो फोर्टी फोर हंड्रेड रुपीज के अराउंड ये रैकेट आपको देखने को मिल जाता है। तो गाइस ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने कवर किया top ten badminton racket under five thousand rupees. So अगर आपको वीडियो अच्छी लगी एंड आपकी हेल्प हुई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कॉमेंट कीजिए नीचे अगर आपको कोई भी डाउट है, एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।